जैसे आपने जस्ता और लोहे के छिड़काव की बात करी, तो हमारे किसान भाई बहनों को कितनी मात्रा में इसका छिड़काव करना चाहिए, इसके बारे में आप बताइए।
जस्ता और लोहा का घोल बनाने के लिए हमको थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है। जैसे पंद्रह लीटर की टंकी होती है छिड़काव वाली, तो उस एक टंकी के लिए लगभग 80 ग्राम जस्ता काम में आता है और 40 ग्राम यानी उसका आधा आपको चूना काम में लेना है, बुझा हुआ चूना, जो कलई वाला, कली वाला चूना होता है वो काम में लेना होता है। तो सीधा जस्ते का उपयोग नहीं करना, उसको चूने के पानी में मिला करके करना है। अब उसका उपयोग का तरीका यह है, पहले आप 40 ग्राम चूना ले लीजिए, उसको शाम को करीब दो लीटर पानी में घोल करके रख दीजिए और सुबह जब वो अच्छी तरह घोल में नीचे बैठ जाएगा, सफ़ेद वाला पाउडर है वो नीचे बैठ जाएगा, उसका निथरा हुआ पानी आप जो टंकी है छिड़काव वाली उसमें डाल लें और उसमें फिर 80 ग्राम आप जस्ता मिला दें और अच्छी प्रकार से घोल करके फसल पर छिड़काव कर दें। और यही तरीका जो है और यही मात्रा उसकी है लोहे की, तो उसमें फेरस सल्फेट आता है, हरा कसीस जिसको बोलते हैं, उसको भी इसी प्रकार से 80 ग्राम हरा कसीस और 40 ग्राम बुझा हुआ चूना, ये दोनों इसी प्रकार से काम में लेने हैं।
नहीं।
तो ध्यान रखने की आवश्यकता ये है इसमें कि जो पहले चूने का घोल का पानी बना लें और उसका निथरा हुआ पानी काम में लेना है, पूरा पानी ऐसे काम में नहीं लेना है, निथरा हुआ पानी काम में लेना है।
जी।
उसमें फिर आपको जस्ता या लोहा का जो हरा कसीस है या जिंक सल्फेट है वो आपको मिलाना होता है। तो इस प्रकार से आप जो है ये काम में ले सकते हैं।
तो इसका जो उपयोग है या जो प्रयोग है इसका, वो कितनी बार हमारे किसान भाइयों को करना चाहिए?
सामान्यतः एक बार 30-35 दिन की अवस्था पर काम में लेना चाहिए।
हम्म।
और देखिए इसकी खास पहचान और है कि जिंक की कमी होती है यानी जस्ते की कमी होती है तो आपको जगह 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 ऐसे चकत्ते में, एक जगह चक, एक स्थान पर, फिर थोड़ी दूर में दूसरे स्थान पर ऐसे चकत्ते में, और आपको पौधे जो है ना वो पीले पीले रंग के दिखाई देंगे।
जी। जी।
और आपने चूँकि क्या होता है अभी यूरिया का भी आपने जैसे बुरकाव कर दिया, उसके बाद भी अगर पीलापन है, इसका मतलब जिंक की कमी है, जस्ते की कमी है, ये खास पहचान होती है।
हम्म।
उस क्षेत्रों में आप विशेष रूप से अपने को और छिड़काव दोहरा सकते हैं, अपन उसको 10-15 दिन बाद दोबारा से दोहरा सकते हैं।
जी।
तो इस प्रकार से उसकी पूर्ति हो जाएगी। और ख़ास बात यह है कि भाई जिंक की कमी होने से क्या होता है, एक तो जड़ों का विकास भी कम होता है, जिंक की कमी होने से पौधों की बढ़वार रुक जाती है, पौधे बौने हो जाते हैं।
हम्म।
और ख़ास पहचान जिंक और लोहा की कमी का यह है कि जिंक की जो है कमी होती है तो ऊपरी वाली पत्तियों में होती है, जबकि अगर नत्रजन की कमी से यानी यूरिया की कमी से अगर पीलापन है पौधों में तो नीचे वाले पत्तों में तो ये पहचान किसान भाई ध्यान रखें कि अगर यूरिया की कमी यानी नत्रजन की कमी है तो नीचे वाले पत्तों में वो पहले पीले होते हैं और अगर ऊपर वाले पत्ते पीले हो रहे हैं, इसका मतलब जस्ते की कमी है।
अच्छा। हम्म। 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 हाँ।